तो इस कहानी की शुरुआत होती है और हमें दिखाया जाता है कि पूरी पृथ्वी पर ज़ॉम्बी एपोक्लिप्स फैल चुकी है, जिसकी वजह से अब कुछ ही इंसान पृथ्वी पर ज़िंदा बच पाए हैं। अब इसके बाद सीन चेंज होता है और हमें एक बोट को दिखाया जाता है। यहाँ पर हमें एक आदमी एंडी को दिखाया जाता है जो कि अपनी बीवी और अपनी आठ साल की एक बेटी के साथ इस बोट पर अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। और हम जान पाते हैं कि इन तीनों लोगों को इस बोट पर रहते हुए इस तरीके से लगभग आठ महीने बीत चुके थे, क्योंकि अब खाली पृथ्वी पर घूमना खतरे से खाली नहीं था। इसीलिए इन्होंने बोट पर ही रहने का फैसला किया ताकि वो समंदर से बीच घिरे हुए ज़ॉम्बीज से बच सकें। अब एक दिन इन तीनों को पानी में आधी डूबी हुई एक यार्ड मिलती है, जिसके बाद एंडी उस यार्ड में खाने की तलाश में घुस जाता है क्योंकि इनको खाने की काफ़ी ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा था। यहाँ पर एंडी को आठ से कई महीनों का खाना तो मिल जाता है, लेकिन इस वक्त वो किस खतरे से गुजर रहा है उसे इस बात की बिल्कुल भी भनक नहीं थी। जिसके बाद हम देखते हैं कि वो खाना लेकर वापस अपने बोट पर आ जाता है और अपनी वाइफ को आकर बताता है कि उसे कई महीनों तक का चलने वाला खाना मिल गया है। और ये बात सुनकर उसकी वाइफ बहुत ही खुश होती है, जिसके बाद अब वो बोट पर कुछ और भी ढूँढने के लिए जाने लगती है, जहाँ पर उसे एक शेव मिलता है, जिसके बाद वो अपने हस्बैंड के लिए उस शेव को लेकर जा ही रही होती है। उसी दौरान एक ज़ोंबी आकर उसके पास उसे बाइट कर लेता है। वो जैसे तैसे बचकर अपनी बोट पर वापस तो आ जाती है, लेकिन वो उस ज़ोंबी के काटने की वजह से काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्टेड हो चुकी होती है। अब एंडी ये देखकर फ़ौरन एक टाइमर वॉच निकाल लेती है, जिसे वो अपनी कलाई पर बाँध लेती है, जिसमें 48 घंटों का टाइमर लगा होता है। और वो ऐसा इसलिए करती है क्योंकि उसे पता था कि वो 48 घंटों बाद एक ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो जाएगी, यानी बदल जाएगी। अब हम देखते हैं कि एंडी अपनी बीवी और बच्चे के साथ एक कार से एक मेडिकल स्टोर की तरफ़ निकल पड़ता है, लेकिन काफ़ी दूर का रास्ता भटकने के बावजूद इन्हें कुछ भी नहीं मिलता। असल में ज़ॉम्बी वायरस का एंटीडोट कोई बना ही नहीं था तो इन्हें मिलता कहाँ से। अब थोड़ी ही देर में एंडी की वाइफ के पैरों पर जो बाइट हुई थी वो पूरी तरीके से ज़ॉम्बी के जख्मों पर बदल रहा था, मतलब उसकी वाइफ का म्यूटेशन बनना चालू हो गया था और अब बहुत जल्दी एंडी की वाइफ एक ज़ॉम्बी में बदलने वाली है। अब ये लोग रास्ते से जा ही रहे थे तभी इनके सामने अचानक से एक ज़ॉम्बी आ जाता है, जिसकी वजह से इनकी गाड़ी का भी एक्सीडेंट हो जाता है और यहाँ पर उसकी वाइफ भी थोड़ी देर के लिए बेहोश हो जाती है। अब थोड़ी देर बाद जब एंडी को भी होश आता है तब वो देखता है कि उसकी वाइफ का फेस पूरी तरीके से एक ज़ॉम्बी फेस के रूप में कन्वर्ट हो चुका है और थोड़ी ही देर में वो एक ज़ॉम्बी बनकर एंडी पर हमला करना शुरू कर देती है और यहाँ पर बदकिस्मती से वो एंडी को काट भी लेती है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि एंडी अपनी वाइफ को आखिर में मार कर उसे दफन कर देता है और अब अपनी बेटी को वहां से लेकर वो जाने लगता है। और अब एंडी अपनी वाइफ की काउंटडाउन वाली वॉच अपने हाथ में पहन लेता है क्योंकि अब उसके पास भी 48 घंटे ही बचे थे, ताकि उसे टाइम का अंदाज़ा रहे कि वो कितने देर में ज़ॉम्बी बनने वाला है, इसलिए वो अपनी बेटी को भी बचा सके। अब एंडी का काम यह था कि वो ज़ॉम्बी बनने से पहले अपनी बेटी को एक अच्छी फैमिली तक पहुंचा दे, जिसके बाद वो अपनी बेटी को अपनी पीठ पर लाद कर वो चलते ही जाता है। यहाँ पर एंडी की बेटी अपनी मॉम को याद करके रोने लगती है। तभी एंडी अपनी बॉडी से एक परफ्यूम निकालकर अपनी बेटी के ऊपर स्प्रे करता है और ये वही परफ्यूम था जो कि उसकी वाइफ यूज़ किया करती थी, जिसकी महक सूंघ कर वो बच्ची चुप हो जाती है। जिसके बाद उस बच्ची को लगता है कि उसकी मोम बस यहीं यहीं उसके पास ही हैं। अब काफ़ी आगे का रास्ता तय करने के बाद एंडी को एक कार दिखाई देती है। यहाँ पर एंडी को इस बात का अंदाज़ा था कि यहाँ पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज़ भी हो सकते हैं। अब इससे पहले कि ज़ॉम्बीज़ उस पर हमला करते वो कार में बैठने ही वाला था, तभी एक गोली चलती है, जिसके बाद एंडी के पीछे खड़ा एक ज़ॉम्बी मारा जाता है।
हम देख पाते हैं कि वो गोली दूर मौजूद एक आदमी ने चलाई होती है, जो कि एक्सीडेंटली एक सिलेंडर के नीचे दबा हुआ था। अब एंडी अपनी बेटी को कार के अंदर रख के गाड़ी को रिवर्स करके उस आदमी को सिलेंडर के अंदर से निकालता है, जिसके बाद अब वो आदमी उसको एक घर में लेकर जाता है, जहाँ पर वो और उसकी वाइफ रहते थे। इस आदमी की वाइफ का नाम लॉरेंस था। यहाँ पर एंडी को वो फैमिली सही लगती इसलिए वो अपनी बेटी को इनके हवाले करने का फैसला करता है। अब जब लॉरेंस एंडी के बेटी के कपड़े चेंज कर रही होती है, तब वो उसके पेट पर ज़ोंबी ब्लड देखती है। वो समझ जाती है कि इसका फादर इन्फेक्टेड है और वो आखिर किस लिए यहाँ पर आया है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि उसका हस्बैंड एंडी के साथ ज़ोंबी शूटिंग वाला गेम खेल रहा होता है। वो सारे ज़ोंबीज एक जगह पर इकट्ठा हुए थे, जिसके बाद ये लोग उन्हें एक एक करके मार रहे थे। अब जब ये लोग काफ़ी ज़ोंबीज को मार देते हैं, तब एंडी उसके पास जाता है, जहाँ पर एक लड़का मौजूद होता है। यहाँ पर एंडी को लगता है कि ये लोग सही नहीं है, क्योंकि ये लोग अपने खेल के लिए दूसरे की जिंदगियों से खेल रहे हैं। जिसके बाद अब लॉरेंस एंडी को सब कुछ बता देती है। ये बताती है कि ये आदमी उसका हस्बैंड नहीं है, उसने उसके हस्बैंड को मार दिया है। जिसके बाद लॉरेंस उसे बताती है कि तुम्हारा भी यहाँ रहना सेफ़ नहीं है, तुम जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकल जाओ। जिसकी वजह से एंडी अपनी बेटी को लेकर रात होते ही वहाँ से निकल जाता है। यहाँ पर एंडी उस लड़के को भी साथ में लेकर भागता है जो उस पिंजरे में बंद था, लेकिन इतने में विक भी उठ जाता है और अब वो एंडी पर शूट करने के लिए रेडी हो जाता है। इतने में लॉरेंस सामने आकर उनको बचा तो लेती है, लेकिन लॉरेंस को इस दौरान गोली लग जाती है, जिसकी वजह से वो वहीं पर मर जाती है। यहाँ पर एंडी उसकी मदद तो करना चाहता था, लेकिन फ़िलहाल उसके लिए भी भागना वही ज़रूरी समझा, नहीं तो वो किलर विक उसे भी मार देता। अब रात के टाइम जब उस लड़के की आंख खुलती है जिसका नाम थूमी होता है, वो देखता है कि एंडी गोश्त और भूख की तलाश में इधर उधर घूम रहा था, क्योंकि वो थोड़ा बहुत ज़ोंबी में बदल चुका था। अब सुबह होते ही एंडी और थोमी दोनों एक साथ फिर से चलना शुरू कर देते हैं। यहाँ पर एंडी ने अपनी बेटी को थोमी के हवाले कर दिया। थोमी उसे बताता है कि उसका कबीला पास में ही है, अगर ये लोग उन तक पहुँच जाते हैं तो वो सारे लोग इनकी मदद करेंगे। लेकिन अब वक्त बहुत कम बचा था, एंडी के ज़ोंबी बनने का वक्त आ चुका था। एंडी पूरी तरीके से अपने ऊपर से कंट्रोल खोता जा रहा था। एंडी को चलते हुए रास्ते में थोड़ा सा गोश्त पड़ा हुआ मिला नजर आ जाता है, जिसके बाद एंडी उसमें से एक गोश्त का टुकड़ा उठाकर एक लकड़ी में बांध लेता है और फिर थूमी से कहता है कि वो उसके दोनों हाथों को भी बांध दे। और फिर थूमी को उसकी बेटी के साथ अपने ऊपर चढ़ने को कहता है और थूमी भी ऐसा करता है। फिर इसके बाद वो तीनों इस कुछ इस तरीके से दिख रहे थे, जिसके बाद अब उन्हें सामने से कबीले के लोग नजर आते हैं, जो उन्हें देखकर काफ़ी हैरान रह जाते हैं। जिसके बाद अब थूमी एंडी की बेटी को लेकर नीचे उतरता है और उसके कबीले के लोग अब एंडी को भी मार देते हैं और उसकी बेटी को कबीले वाले एक्सेप्ट कर लेते हैं और इसी सैड एंडिंग को दिखाते हुए इस movie का यहीं पर एंड हो जाता है।